हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारा चानल सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाएं यह वीडियो एक कालपनिक खबर पर आधारित है इसका मकसद केवल हासिव यंग्य स्वस्थ मनुरंजन और राजनीते कटाक्ष करना है किसी की मानहानी करना नहीं देश के कई राजियो में एटियम और बैंकों में अचानक कैश खतम होने की खबरे आ रही है पैसो के लिए हाहा काल मचा रहे लोगों को धान्डस बांधते हुए वित्मंद्री जेटली ने कहा है कि चिंता की कोई बात नहीं बस दो चार दिन की बात है मोधी जी इंग्लेंड से पैसा लेकर आने ही वाले हैं फिस सारी प्रॉब्लम खतम हो जाएगी कैश की किलत पर आनन्फानन में बुलाई प्रेस कॉन्फरेंस में जेटली जी मीडिया को जवाब देने की बजाए उन्हीं से सवाल पूछने लगे मुझे बताओ ललित मोधी कहा है रिपोर्टरस ने जवाब दिया इंग्लेंड में और विजे मालिया कहा है रिपोर्टर फिरेक सुर में बोले इंग्लेंड में बस इसलिए इंग्लेंड गए हैं मोधी जी ललित मोधी और मालिया जो हमारे देश का पैसा दबाए बैठे है वो उसी पैसे को निकालने के लिग लाइन गए हैं और आप लोग समझ रहे हैं कि वो सेर सपाटा कर रहे हैं हमने तो सुना है कि लोग ATM और बैंकों से पैसा निकाल निकाल कर अपने घरों में जमा कर रहे हैं ये सुनकर जेटली जी तपाक से बोले, तो करने दो, वे कितने भी पैसे जमा कर ले, मैं नया टेक्स लगा के सब निकाल लूँगा। ये कहकर वो बगल में बैठे अफसर को कोहनी मार कर कुटिल धंग से मुस्कुराने लगे। उदर भारत के बैंकों में पैसा खतम होने की खबरों पर हॉंग कॉंग में बैठे नीरव मोधी ने कहा है कि अब तो इंडिया वापस लौटने का कोई फाइदा ही नहीं है। जब वहां के बैंकों में कैश ही नहीं बचा तो मैं वहां लौट कर क्या घंटा लूँगा। हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना न भूलें।